यदि मैं आपसे पूछूं कि जो मश्रूम्स हैं वे वैज हैं या नौन वैज हैं तो कई दोडों का जवाब आएगा कि मश्रूम्स वैज हैं दरसल मश्रूम ना तो वेज है ना नौनवेज है वेज का मतला में जो प्लांट ओरिजिन का है और नौनवेज का मतला में जो की एनिमल ओरिजिन का है मश्रूम होते हैं फंजाई एक तरह के फंगस होते हैं जिनका हम खाने में इस्तिमाल करते हैं दरसल मश्रूम की कई सारी वराइटीज होती हैं और जो सबसे कॉमन वराइटी जिसका हम खाने में इस्तिमाल करते हैं वो होता है एगरिकस मश्रूम लेकिन कई मश्रूम ऐसे होते हैं जो काफी जहरीले होते हैं जैसे कि एमेनिटा मश्रूम उसे खाने पर व्यक्ति की डैथ भी हो सकती है कहा जाता है कि गोतम बुद्ध की व्रक्तिव भी ऐसे ही जरीले मश्रूम को खाने के कारण हुई थी मश्रूप ना तो वेज है ना तो नौन वेज है पर प्रोटीन का एक अच्छा प्रोथ है